कि वेलकूम माई चैनल गईज अगर आपने लैप्टॉप प्रचेस किया और आप उसकी डिस्प्ले पर यार स्क्रीन गार्ड लगाना चाहते हो तो यार इस वीडियो को लास्त तक देखना क्योंकि इस वीडियो में हम आपको डीटेल मुदाने वाले हैं कि आपको यार स्क्र पर लैबटोप की किस तरीके से या लगाना है क्या क्या स्टेप यहाँ पर रहेंगे और यहाँ पर आपके लैपटॉप के लिए best होगा और लैपटॉप पर पर लगाके रखा यह एंटीगलेर स्क्राइट डिसप्ले भी मेरी एंटी ग्लेर ही है तो यहाँ पर कुछ जिस तरीके की आप क्वालिटी यहाँ यह मैंने टालके उसे खरीदा है यह मैंने अटिले यहां पर मंगां तो फिलाल वी वह आपानगा लेकि अप्र में और तर पर कुछल पैकेजिंग में मंगाया है और बाकी मैं फड़बर से इसमें दिखा दिता हूं क्या-kye मिलेगा आपको वैसे स्कृरीं-गारट तो मैं लगा दिया है तो यहां पर अदर आपको होगा इसके लाभब एक microfiber cloth मिल जाता है कुछ यहां पर आपको इस्ट्रक्शन वाला मैनुवल जो है कुछ इस तरीके का आपको मिल जाएगा जिससे आप पड़ पड़ा के लगा सकते हो बाकी आगे मैं वीडियो में दिखाई देंगा क्लियर क्लियर किस तरीके से आपको बड़े अच्छी तरीके से यहाँ पर लगाना है और अगर यह साक आते वक्त तो देख सकते हो यहाँ पर मैंने लगबग सारी चीजें यहाँ पर सेट अप कर लिए जो कि आपको स्क्रीन गार यहाँ पर लगाने के लिए ज़रूत पड़ेगी और अगर आप लगाने में नहीं हो तो आप मार्केट से भी जाकर लगा सकते हो फिलाल मैं अप अब नहीं रहता और आप चाहो तो एक ब्रश भी यहाँ पर रख सकते हो यहाँ पर फिलाल ज्यादा यहाँ पर ब्रश की जरूत पड़ेगी ने एक यहाँ पर क्लीनिंग सॉल्यूशन आप जरूत होगा इसका भी मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में देख लेन और आप कुछ इस तरीके के यहां पर जया हो वो इसक्रैप पर बना सकते हो वैसे अवैलिबल तो होते हैं नहीं मार्केट में और अगर आप चाहो तो घर में बना सकते हो आपको जब जरू पड़ेगा इसके लाब आप चाहो तो एटियम काड का भी आलए आ आराम से एट् इटा करके यहां पर रखना होगा तो anti glare screen है तो मैंने anti glare screen protector ही यहां पर मंगवाया है और देखेंगे कि क्या quality वगधर रहती है और फिलाल सारी चीजों का जो भी मैंने आपको दिखाया शबकी link description में दियूरब यह जाकर check out करना और आराम से देख लेना ये हमारा anti glare screen protector कुछ इस तरीके से आप देख सकतो बाकी box में कुछ भी नहीं है इसको मैं यहां पर side में रख देता हूं यह सारी चीज़ें भी यहां पर side में रख देता हूं और अगर साकू की दब से कोई वीडियो देख रहा है तो मैं कोशिच अगर आप एक कस्मर को rubber scrapper यार जो हो box में दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा जिस प्राइज जो प्राइज आप चार्ज कर रहे हो 578 रुपीज और इसका भी description में लिंक दे दूँगा कुछ glossy अगर अगर लगाना चाहते हो तो वह भी लगा सकते हो उसका भी description में दे दू आया था तो वहाँ पर क्या था कि जो मेरी anticular screen थी वह glossy बन गए थी तो काफी ज़्यादा reflection करती थी तो फिलाल मैं इसे इस तरीके से रख देता हूं तब तक जब हमें जरूत पड़ेगी तो हम इसे निकाल लेंगे तो किस तरीके से जो हमने यहाँ पर इसे रख दिया है त तो फड़ावर से स्टार्ट करते हैं गाइज फाइनली यहाँ पर देख सेब तो मैंने screen guard लगा दिया है यहाँ पर लेकिन अभी जो step 2 है वो अभी नहीं निकाला है वो अभी आपको दिखाऊंगा सामने निकालके और यार इनकी मदद से काफी बहुत जल्दी यार काम हो गया मैं कहूंगा विदीना five minutes सी screen guard बहुत अच्छे से यहां पर लगानी कोशिकी बढ़ हाँ थोड़ा से यहां पर थोड़ा सा बबल रह गया है वो शायद यहां पर थोड़ी सी गंदगी रह गई बना मैं कहूंगा यार बिल्कुल market level screen guard मैंने यहां पर लगाया है और पहली बार जब लगाया था काफी गलत से यहां पर हम निकाल लेते हैं तो सेकंड लेयर बस क्या है ऐसे इस तरीके से कुछ यहां पर आपको यह खींच लेनी है इस तरीके से आप खींचोगे ओहो एंटिक लेयर screen निकल रही है मज़ा आ गई भाई यह देखिए यह देख सकते हैं आप screen गड़ा गया और यह मैं यहां पर सारी चीजें करनी हैं तो मैं भी बड़ा बड़ से कर देता हूं और तब दिखाऊंगा यहां पर comparison कि क्या रहता है कि जब हमारी glossy रहती है या glossy आप screen protector को लगा देते हो तो कैसा रहता है और जब anti-glare रहता है तो कैसा रहता है तो फिर फटवर से मिलते हैं फाइनली हमने देख सकते हो सारा कुछ सेट अप कर लिया और यह हमारा laptop रखा है और आप देख सकते हो screen guard भी लगा हुआ है और काफी बढ़िया तरीके से मैंने जो जो steps follow कि आप follow करते हो तो इसी तरीके से आप घर बैठे मार्केट लाइक यहां पर screen guard लगा सकते हो बिल्कुल भी मैं कहूंगा एक माइनर सा bubbles कोने में रह गया वह भी मेरी गलती की वैजस हो गया बाकि यहां पर कुछ खास bubbles यहां पर देखन को नहीं मिले quality की बात करें हो तो ऐसा लगता है थोड़ा सा मैं कहूंगा कि जो color है वो down हो गया डिस्प्ले का और डिस्प्ले की brightness थोड़ी सी ज्यादा करनी पड़िए तब जाके जो पहले की brightness है वो है बाकि यहां पर जो reflection वगरा होते थे वो काफी कम हो गया अगर मैं आपको पहले वा लगाया हुआ है इससे काफी बढ़िया तरीके से यहां पर हो गया हां थोड़ा से कॉंट्रास्स यहां पर कह सकते हैं कि थोड़ा सा आपको फेड मिलता हो थोड़ी से एंगल भी यहां पर हलके से खराब हो गये माना बाकि आप साइड से तो laptop देखोगे नहीं सामने से साइड बाइस साइड बाइस, साइड बाइस, भी अपको दिखा देता हूं जैसरे कहा कि इस तरीके के क्वालिटी यहां पर देखने मिलते हो साइज 15.6 इंच फोड़त थोड़ा फोड़ा रहे गया तो बिल्कुल एक्रुरे तो नहीं कह सकते और 14 में भी अवेलबो का जा जाएगा और वाले जल्दी मिलते नहीं है इसलिए मैंने यहां पर मंगाया इस सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दू दे दूंगा आप जाकर जो हो अपने आप देख सकते हो क्यों सा मंगाना है वगरा वगरा प्राइज इनका 578 रुपए और 480 रुपए जो ग् काफी मैंनद लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजेगा और अगर यह वीडियो पसंद आई तो सबसे वीडियो को शेर कीजेगा और मिलता आप से नहीं वीडियो में तब तो जैहिन बंदे महातरम